हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल पर फिर से आपका स्वागत है, क्योंकि मेरा आज का जो वीडियो है वो लिक्विड fertilizer के ऊपर है कि किस तरीके से जो kitchen waste होता है हमारा, वो हम लिक्विड एक बाल्टी में डालते जाएं। डेली का जो हमारा kitchen waste होता है उसे डालते जाएं और वो हमारा एक बेस्ट fertilizer बनता है लिक्विड के रूप में हमारे प्लांट्स के लिए, जो हमारे टेरेस गार्डन पे प्लांट। इस तरह से हमें क्या है, कोई भी fertilizer लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हमारे किचन से ही बनता है। देखिए फ्रेंड्स, ये केले के छिलके हैं जो मैंने इकट्ठे कर लिए हैं, रख लिए हैं। और जो भी छिलके होते हैं, आप जब फ्रूट्स के हों, वेजिटेबल्स के हों, वो आप इकट्ठे करते जाइए और उसे आ, कुछ टाइम आप चाहें तो उसे धूप में रख सकते हैं। तो मैं इसे दो, एक या दो दिन के लिए धूप में रख दूंगी, उसके बाद मैं इसे बाल्टी में डाल दूंगी। चाहे तो आप डायरेक्ट डाल दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें क्या है, इस kitchen waste को सड़ाना होता है। तो ये लिक्विड के रूप में सड़ेगा तो आपके जो पौधों को, हमारे प्लांट्स को अच्छा न्यूट्रिशन मिलता है। तो आपका जो डेली का जो kitchen waste होता है, चाहे वो फ्रूट्स के छिलके हों या सब्जियों के छिलके हों, प्याज के हों, किसी तरह का भी आपका वेस्ट होता है किचन का, वो आप फेंकिए मत, उसे रख लीजिए। ये फ्रेंड्स एक इतना अच्छा न्यूट्रिशन मिलता है आपके पौधों को। तो इसे आपको क्या करना है, बाल्टी लेनी है, उसमें पानी रखना है और उस बाल्टी को हर वक्त ऐसी जगह रखिए जहाँ पर पूरी धूप पड़ती हो, पूरे आठ या दस घंटे की धूप उसे मिले। और इस तरह से आप जो kitchen waste मिल रहा है आप उसे रोज़ डालते जाइए। तो ये क्या होता है, ये जो धूप में अच्छी तरीके से अंदर ही अंदर पानी के अंदर सड़ने लग जाता है, जिससे उसके जो भी फ्रूट्स के फ्रूट्स के या वेजिटेबल्स के न्यूट्रिशन होते हैं वो हमें हमारी बाल्टी के पानी में मिल जाते हैं। और इसे आपको ढक कर रखना है, ऑलमोस्ट हर वक्त आपको आपको इसे ढक कर ही रखना है। तो ये बहुत अच्छा fertilizer बनता है फ्रेंड्स। देखिए ये कम से कम मैंने लगभग एक महीने से ज़्यादा हो गया इसे रखा था मैंने, और इससे क्या हुआ कि धूप में रखने से इसका पानी भी ख़त्म हो गया है, काफ़ी आधा पानी रह चुका है, लेकिन ये बहुत अच्छा fertilizer बना है लिक्विड के रूप में। और देखिए केले हैं और भी छिलके हैं, सभी सड़ चुके हैं अच्छी तरीके से। इसमें बहुत बदबू आ रही है फ्रेंड्स, वो आपको आएगी ही, बट आपके पौधों के लिए एक बहुत अच्छा न्यूट्रिशन तैयार हो जाता है। तो इसको क्या करती हूँ मैं, इसे निकाल के छान लेती हूँ। छानने के बाद मैं इसे अपने प्लांट्स को, सभी प्लांट्स को थोड़ा थोड़ा दूंगी। आपको क्वांटिटी का ध्यान रखना है, कम क्वांटिटी देनी है, लगभग एक गिलास एक पॉट में चौदह इंच के या बारह इंच में आप देने देना है आपको। तो इससे क्या होगा, प्लांट्स बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं, फ्रूट्स भी देते हैं और हेल्दी बने रहते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें। Thank you for watching friends.